Hello students, this is Tarun Kumar और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे formation of images by lens. इसके टोटल छः केसेस हैं। हम यहाँ पे कॉन CONVEX LENS का और CONCAVE LENS का दोनों के केसेस जो है वो स्टडी करेंगे कि इमेज कैसे बनती है। अलग अलग अगर हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज करें तो कहाँ पे इमेज बनेगी और कैसे इमेज बनेगी। ठीक है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहला केस हम देखते हैं। सबसे पहले अगर हम हमारे पास CONVEX LENS है, CONVEX LENS के छः केसेस हैं टोटल, ये सारे देखेंगे हम। तो अगर हमारे पास एक CONVEX LENS है और जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पे पड़ा हुआ है, वो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में पड़ा हुआ है। ठीक है, जो ऑप्टिकल सेंटर और फोकस है उसके बीच में पड़ा हुआ हमारा ऑब्जेक्ट ये रहा, ए बी इसकी हाइट है। तो जो इमेज बनेगी वो कहाँ पे बनेगी, वो बनेगी at the same side of the object. जहाँ पे जहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा होगा उसी साइड पे इमेज भी बनेगी। ठीक है, और कैसी इमेज बनेगी, वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनेगी। तो आपको इसमें ध्यान क्या रखना है, इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ऑब्जेक्ट ओ और एफ वन के बीच में पड़ा हुआ है तो इमेज जो बनेगी वो कहाँ पे बनेगी, same side of the lens. जिस साइड पे ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है ना उसी साइड पे क्या बनेगी, इमेज बनेगी और वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी, इमेज मैग्नीफाइड होगी। ठीक है, और ये इसका यूज़ क्या है इस टाइप के लेंस का कि ये मैग्नीफाइंग ग्लास में यूज़ कर आता है। ठीक है, तो ये इसके इस, इसका फर्स्ट केस हुआ कि अगर ओ और एफ वन के बीच में ऑब्जेक्ट पड़ी है पड़ा है तो जो इमेज बनेगी वो सेम साइड पे बनेगी और वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनेगी। अच्छा, दूसरा देखते हैं केस। दूसरे केस में क्या है, अगर ऑब्जेक्ट हमारा एफ वन पे पड़ा हुआ है तो जैसे कि ये CONVEX LENS है और ऑब्जेक्ट जो है हमारा वो एफ वन पे पड़ा हुआ है दिस पॉइंट पे, और इस पॉइंट पे जो ऑब्जेक्ट है उसको हमने रखा तो जो इमेज बनेगी वो कहाँ पे बनेगी, देखो एक रे ऐसे जाएगी, एक रे ऐसे जाएगी। ये रेज कैसे जा रही हैं इसके बारे में मैंने एक और वीडियो में बता रखा है, तो उसको आप पहले देख लें, फिर उसके बाद फिर इस वीडियो को देखें तो ज़्यादा समझ में आएगा। हालांकि उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये जो रेज़ हैं ये इन्फिनाइट पे चलती रहेंगी, यानी कि कभी मीट नहीं करने वाली रेज़। तो हम ये मान लेंगे कि इन्फिनिटी पे ये रेज़ मिल चुकी हैं और जो इमेज बनेगी वो कैसे बनेगी, रियल और इन्वर्टेड इमेज, उल्टी इमेज बनेगी, रियल और इन्वर्टेड, और हाईली मैग्नीफाइड इमेज बनेगी। और इमेज बनेगी कहाँ पे, इन्फानाइट पॉइंट पे, बहुत दूर इन्फिनिटी पे। तो अगर आपका ऑब्जेक्ट एफ वन पे पड़ा हुआ है तो जो इमेज बनेगी वो इन्फिनिटी दूर बनेगी, और इमेज कैसी होगी, रियल और इन्वर्टेड, हालांकि हाईली मैग्नीफाइड इमेज होगी। और इस तरीके का जो सिस्टम है वो कहाँ यूज़ होता है, स्पॉट लाइट और सर्च लाइट्स में।
नेक्स्ट केस देखते हैं, case number three. Case number three है, अगर आपका ऑब्जेक्ट एफ वन से भी पीछे पड़ा है, जैसे कि two F one, two F one मतलब क्या होता है, centre, centre of curvature one है ना, और ये फोकस, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में अगर कहीं ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो इमेज कहाँ पे बनेगी। तो एक रे तो ऐसे जाएगी और एक रे ऐसे जाएगी, तो यहाँ पे आके वो मीट करेगी और आप देख सकते हैं कि ये कैसा बन रहा है ये केस। ये जस्ट रियल और इन्वर्टेड इमेज बन रही है। और कहाँ पे बन रही है ये, ये बन रही है बियॉन्ड टू एफ टू। कहाँ पे बन रही है, टू एफ टू के परे, इस साइड बियॉन्ड, ठीक है। तो अगर आपका ऑब्जेक्ट एफ वन और टू एफ वन, दूसरी भाषा में आप ये भी कह सकते हो एफ वन और टू एफ वन को सी वन कह सकते हैं, तो एफ वन और सी वन के बीच में अगर ऑब्जेक्ट पड़ा है तो आपकी जो इमेज बनेगी वो कहाँ, वो कहाँ पे बनेगी, बियॉन्ड सी टू या two F two. Image real होगी, इन्वर्टेड होगी और मैग्नीफाइड होगी, और ये इसके यूजेस हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, case number four. Case number four ये कहता है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट सी वन के ऊपर पड़ा है या फिर टू एफ वन के ऊपर पड़ा है तो इमेज कहाँ पे बनेगी। तो इमेज कहाँ पे बनेगी देख सकते हैं आप, ये टू एफ वन के ऊपर ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है और एक रे ऐसे जा रही है, एक रे ऐसे जा रही है, तो यहाँ पे आपके पास टू एफ टू पे यानी सी टू पे जो इमेज बन रही है वो ऐसे बन रही है रियल और इन्वर्टेड में। तो रियल और इन्वर्टेड इमेज बनेगी और इमेज कहाँ पे बनेगी, पोजीशन क्या होगी उसकी, टू एफ टू, और रियल और इन्वर्टेड इमेज है। और ऑब्जेक्ट का जो साइज़ रहेगा ना वो बिल्कुल सेम रहेगा, ऑब्जेक्ट का साइज़ और इमेज का साइज़ दोनों सेम रहेगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट का साइज़ और इमेज का साइज़ दोनों सेम रहेगा। टेरेस्ट्रियल सेल टेलीस्कोप में इस टाइप के सिस्टम का यूज़ है। आगे चलते हैं, फिफ्थ केस। फिफ्थ केस ये कहता है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ वन से भी पीछे पड़ा है, when the object is lying beyond two F one, यानी बियॉन्ड सी पड़ा है, ये सी है और इससे पीछे सी वन से पीछे, तो बियॉन्ड सी अगर हमारा ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो जो हमारी इमेज बनेगी वो बनेगी हमारी बिटवीन सी एंड एफ में, इधर में between C two and F, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई वैसे, this is C, this is F two and this is two F two, this is two F two और सी टू, ठीक है। तो यहाँ between C and F image बनेगी। तो अगर ऑब्जेक्ट हमारा बियॉन्ड टू एफ वन है तो जो इमेज बनेगी वो between F two and two F two बनेगी। ये इसका फिगर है, ये आप अच्छे से देख सकते हैं। और इमेज कैसी बन रही है, रियल और इन्वर्टेड बन रही है। कैसी बन रही है, रियल और इन्वर्टेड। और ये इमेज थोड़ी सी स्मॉलर बनेगी ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, और एक कैमरा में यूज़ होती है, ठीक है। ये इस टाइप का सिस्टम कैमरा में यूज़ होता है।
When the object is at infinity, next case, अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे हुआ तो क्या होगा? अगर हमारा ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी पे हुआ तो जो इमेज बनेगी वो बनेगी फोकस के ऊपर, या इस केस में सेकंड फोकस है तो सेकंड फोकस के ऊपर बनेगी एट एफ टू। तो अगर ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे हुआ तो इमेज कहाँ पे बनेगी? एट एफ टू बनेगी, ठीक है। और इमेज होगी कैसी? रियल होगी और इन्वर्टेड होगी और हाईली डिमिनिश्ड इमेज होगी। हाईली डिमिनिश्ड मतलब स्मॉल साइज, ठीक है। और ये ऐसा जो सिस्टम है ये एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये छः केसेस हैं हमारे टोटल CONVEX LENS के। अगर इसको हम समराइज़ करें तो ये मैंने एक टेबल में समराइज़ कर रखा है, जस्ट सी दिस टेबल, जो कि इसमें मेन मेन चीज़ें जो है आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि जो, जो हमने पहला केस स्टडी किया जिसमें ऑब्जेक्ट ओ और एफ के बीच में पड़ा हुआ था, तो जो इमेज बनेगी वो वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी और बिल्कुल सेम, सेम साइड पे ही होगी जिस साइड पे ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ था, ठीक है। और ये थोड़ी सी जो साइज़ होगा इसका लार्ज होगा। एफ वन पे अगर ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगी, बट बनेगी रियल और इन्वर्टेड और लार्ज इमेज बनेगी। अगर एफ वन और सी वन के बीच में, देखो सी वन वहाँ पे टू एफ वन था ना, उसको सी वन बोला है, तो अगर बिटवीन एफ वन और सी वन के बीच में अगर ऑब्जेक्ट पड़ा है तो इमेज बनेगी बियॉन्ड सी टू और वो भी रियल और इन्वर्टेड इमेज ही होगी, और जो इमेज होगी वो लार्जर देन ऑब्जेक्ट होगी। अगर ऑब्जेक्ट सी वन के ऊपर पड़ा हुआ है तो इमेज बनेगी सी टू के ऊपर, रियल और इन्वर्टेड इमेज होगी और सेम साइज़ का साइज़ रहेगा, मतलब साइज़ क्या रहेगा, सेम रहेगा। बियॉन्ड सी वन, अगर ऑब्जेक्ट सी वन से पहले पड़ा हुआ है तो जो आपके पास इमेज बनेगी वो between C one and C two, C one and C two नहीं, C one and F, sorry F two and C two होना चाहिए यहाँ पे, है ना, बिटवीन सी एंड एफ बनेगी image. This is F two and this is C two, ठीक है, between F two and C two image बनेगी and the image will be real and inverted, and then the image, the size of the image is smaller. अगर इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो उसकी जो इमेज बनेगी वो एफ टू पे बनेगी, इमेज रियल और इन्वर्टेड होगी और काफ़ी पॉइंट साइज्ड होगी, मतलब कि साइज थोड़ा सा कम होगा। डिमिनिश मतलब क्या होता है, स्मॉल साइज। ओके, सो ये आपको बातें पता होनी चाहिए in the case of CONVEX LENS। बड़े हाईली इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये according to C B S E exams perspective, board exams perspective. Okay, दो केस और रह गए हैं CONCAVE लेंस के, वो भी स्टडी कर लेते हैं। एक केस है CONCAVE लेंस में, अगर आपके पास ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है और वो कहाँ पे पड़ा हुआ है, when the object is between the lens and infinity. अच्छा, और जो ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है वो फाइनाइट डिस्टेंस दूर पड़ा हुआ है CONCAVE लेंस के। तो CONCAVE लेंस के फाइनाइट डिस्टेंस दूर मतलब ये देखो, ये पॉइंट हमें मालूम है, फाइनाइट डिस्टेंस दूर है, मतलब उसको मेजर कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है तो आपके पास जो इमेज बनेगी वो हमेशा ही सेकंड फोकस और ओ के बीच में बनेगी। हालांकि इस, इस एरिया को हम फर्स्ट फोकस कहते हैं और इस एरिया को हम सेकंड फोकस कहते हैं। ओके, तो आपकी मर्ज़ी, आप इसको एफ टू कह लो, एफ वन कह लो, बट मैं इसको एफ वन कहता होता हूँ, गलती से यहाँ पे प्रिंट हो गया। तो ये जो एफ वन है, फर्स्ट फोकस, फर्स्ट फोकस पे आके फर्स्ट फोकस और ओ के बीच में आपके पास इमेज बनेगी, और इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी और इरेक्ट बनेगी। अगर ऑब्जेक्ट हमारा फाइनाइट डिस्टेंस दूर पड़ा हुआ है तो इमेज एफ टू और ओ के बीच में मिलेगी आपको, और ऐसा सिस्टम आपके पास स्पेक्टिकल्स में होता है। ठीक है, ये बनी कैसे, ये देखो, ये फर्स्ट रूल लग गया, ये, ये सेकंड रूल लग गया, तो यहाँ पे इंटरसेक्शन पॉइंट हुआ। ये देखो ये किस तरीके से एफ के ऊपर वर्चुअली हम इंटरसेक्ट कर रहे हैं, और यहाँ पे यहाँ पे पॉइंट एक मीटअप पॉइंट दिख रहा है, हमें इंटरसेक्शन पॉइंट दिख रहा है, और यहाँ से ये इमेज बन गई। <clears throat> अगला केस देखते हैं। अगला केस ये है कि अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे पड़ा हो तो क्या होगा। इस केस में क्या था, अगर ऑब्जेक्ट फाइनाइट डिस्टेंस दूर हो तो क्या होगा। इसमें ये देखेंगे कि अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी दूर डिस्टेंस पे हो तो क्या होगा। सिंपल, तो इमेज फोकस के ऊपर बनेगी। अगर अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी दूर डिस्टेंस पड़ा हुआ है तो जो इमेज बनेगी वो फोकस के ऊपर बनेगी। ठीक है, और इमेज वर्चुअल होगी प्रॉपर और इरेक्ट होगी। बस ये दो ही केस है इसमें CONCAVE लेंस में। बस एक केस तो ये है कि अगर फाइनाइट डिस्टेंस दूर पड़ा है हमारा ऑब्जेक्ट तो इमेज क्या बनेगी, तो बनेगी एफ और ओ के बीच में, और वर्चुअल और इरेक्ट इमेज होगी और हाईली डिमिनिश्ड इमेज होगी। और अगर इन्फिनिटी दूर डिस्टेंस पड़ा हुआ है तो आपकी इमेज फोकस के ऊपर बनेगी और वर्चुअल और इरेक्ट होगी और हाईली डिमिनिश्ड इमेज होगी वो। ठीक है, ये बातें आपको पता होनी चाहिए in the case of concave lens. तो इस वीडियो में हमने स्टडी किया कि CONVEX लेंस और CONCAVE लेंस के IMAGE FORMATION के पॉसिबल केसेस, टोटल आठ पॉसिबल केसेस हमने डिस्कस किए यहाँ पे। और अगर आपने इनको अच्छे से स्टडी किया तो कहीं ना कहीं यही जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मोल्ड करके पेपर में पूछ लिए जाते हैं। अगर आपको ये बनाने आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, तो आपको लेंस फार्मूला में भी कई ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि रे डायग्राम्स बनाने को बोलते हैं वो, तो वहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। वैसे तो ये जो रे डायग्राम्स हैं ये डायरेक्टली आपको पूछ लिए जाते हैं, डायरेक्ट मतलब जस्ट ऐसे लिख दिया जाता है कि when object is lying between C and F so आप इमेज बताओ, तो कुछ इस तरीके से।
सो, फिर भी कोई डाउट रहा तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए। बाकी अगर मैं अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। Thank you very much.